Hello everyone, welcome to my channel. देखिए आज मैं ना एकदम आसान और सरल तरीके से ना बनाने वाला thalposh लेके आई हूँ। इसे ना जिसे सिर्फ क्रोशिया चलाना आता हो वो भी आराम से बना लेगा। तो उसके लिए हमने देखिए ये पांच चैन ली और ये लास्ट वाली चैन में डाल के एक राउंड बना लिया। अब हमने दो चैन ली और दो चैन ली के देखिए इसमें डाल के एक हाफ क्रोशिया डबल क्रोशिया। देखिए जैसे हमने डबल क्रोशिया बनाने के लिए दो धागे निकाल दिए और एक मैंने क्रोशिया के ऊपर ही रहने दिया और अब तीनों को एक साथ निकाल दिया। फिर हमने डाला, फिर देखिए ये तीन थे तो दो मैंने फंदे निकाल दूंगी। देखिए एक दो, पहले दो चैन ले ली मैंने, फिर इसमें डाला और देखिए दो फंदे निकाल दिए और एक क्रोशिया के ऊपर रहने दिया। फिर हमने डाला, फिर दो फंदे निकाल दिए, एक क्रोशिया के ऊपर रहने दिया, फिर से डाला और फिर दो फंदे निकाल दिए और एक क्रोशिया के ऊपर। तो ये टोटल हमारे तीन तो फंदे हो गए और एक पहले वाला था तो वो हमारा मिला के चार हो गया और सबको एक साथ निकाला। फिर हमने दो चैन ले ली और फिर ऐसे ही फंदे दो फंदे निकाले और एक क्रोशिया के ऊपर रहने दिया। ऐसे करके हमने अब हमने सारे एक साथ निकाल दिए तो ये तीन बन गए। ऐसे ही तीन और हम बना लेंगे सेम इसी तरह से। देखिए ये तीन बन गए। अब हमने दो चैन लेके और जहाँ पे हमने शुरू में चैन ली थी ना तो वहीं पे डाल के इसे जॉइंट कर दिया। तो देखिए ये हमारा एक है ना राउंड पूरा हो गया। अब हम यहीं पे इसे ना कट कर देंगे। अब हम इसमें ना दूसरी ऊन जॉइंट करेंगे क्रीम वाली, और इसे जॉइंट करने के लिए देखिए ये ध्यान से थोड़ा करना है क्योंकि अगर ये खुल गया तो पूरा डिज़ाइन ख़राब हो जाएगा। तो हम हमने दो चैन ली और देखिए वो जो चैन थी ना उसमें डाल के हमने फिर से ऐसे ही किया। देखिए डबल क्रोशिया बनाने के लिए दो बार फंदों को निकाल लिया और एक बार हमने क्रोशिया के ऊपर ही रहने दिया और सबको एक साथ इस तरह से निकाल लिया। फिर हमने दो चैन ली और इसी में डाल के फिर से हमने तीन फंदों को दो दो धागे एक साथ निकाल लिए, फिर एक एक क्रोशिया के ऊपर रहने दिया जैसे हमने किया था पहले, वैसे ही करके हमने फिर लास्ट में एक साथ सारे निकाल लिए। फिर एक चैन ली, फिर आगे वाली जो दो चैन है उसमें भी सेम दो दो करके ऐसे ही बनाएंगे हम, जैसे हमने ये बनाया। तो ये पूरा करके फिर दिखाती हूँ। तो देखिए ये हमने ना इसी तरह से पूरा डिज़ाइन कर लिया है। एक जो दो दो चैन थी उनमें हमने दो दो बार ही ये जो हम तीन क्रोशिया बना रहे हैं वो बनाने हैं। तो देखिए ये हमारा पूरा हो गया। अब हम यहाँ पे ना, आप चाहें तो यहीं पे ग्रीन ऊन लगा लेंगे, नहीं तो हम मैंने तो ये है ना यहाँ पे पहले है ना क्रीम वाली ऊन से ही इसकी आगे वाली लाइन बनाई है। तो उसके लिए हमने दो चैन ली और फिर जो ये दो चैन वाली है ना, ये थी ना हमारी चैन थी, ये देखिए नीचे जो हमने दो दो चैन ली थी उसमें डाल के हमने एक बार फिर से वही तीन फंदे बनाए हैं। फिर दो चैन ली और फिर इसके आगे की साइड में जहाँ पे देखिए ये जो है ना दो एक साथ थे ना, उसके आगे की साइड डाल के हमने, आपको देख के समझ आ ही रहा होगा, उसमें डाल के हमने साथ निकाल दिया। फिर हमने देखिए दो चैन ली और फिर उसके आगे वाली जो दो चैन है उनमें डाल के फिर से ये देखिए दो फंदे निकाल लिए, एक क्रोशे के ऊपर रहने दिया। इसी तरह से हर एक में एक एक बार हम ये ट्रिपल जो फंदे हैं ये बनाएंगे। तो ये पूरा बना के फिर दिखाती हूँ मैं आपको। देखिए पूरा बना के मैंने वहीं पे ये कट कर दिया। अब हम इसमें ना ये वाली ग्रीन ऊन जॉइंट करेंगे। ये शायद कैमरे की वजह से ना ग्रीन ऊन सही से नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन ये ना ग्रीन color ही है। ये जो सी ग्रीन होता है ना, लाइट सा होता है थोड़ा, वो है। तो अब हमने दो चैन ले ली इसमें और फिर से हम वो ही फंदा इसमें बनाएंगे। देखिए तीन फंदों में से दो फंदे निकाल लिए, एक क्रोशे के ऊपर रहने दिया, फिर ऐसे ही किया और फिर तीन बार ये बना के हमने सारे एक साथ निकाल लिए। फिर दो चैन लेके फिर ऐसे ही हम तीन फंदे ऐसे ही बना लेंगे सेम तरीके से, जिसमें से हमें ना दो निकाल देंगे एक क्रोशे के ऊपर, फिर हम सारे एक साथ ले लेंगे। तो आपको समझ तो आ ही रहा होगा ना ये हमें ना कैसे ना आया। फिर भी अगर कुछ समझ ना आए तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं आपको हर कमेंट का जवाब देती हूँ। तो देखिए ये तीन हो गए, फिर हमने सारे एक साथ निकाल लिए। तो ऐसे ही हम हर एक में दो दो बार बनाते हुए चैन में हम ये पूरा कंप्लीट कर लेंगे। देखिए ये जो ग्रीन वाले है ना, इससे हमें दो दो बार बनाने हैं, तो ये हम ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे पहले। देखिए ये मेरा कंप्लीट हो गया। अब हम यहाँ पे लास्ट में चैन लेके इसे जॉइंट कर देंगे और यहीं पे इसे उनको कट कर देंगे। अब हम इसमें ना दूसरे color जॉइंट करेंगे। ये ना थोड़ा बैकग्राउंड थोड़ा लाइट रह गया है, उसके लिए मैं आपको सॉरी बोलती हूँ, क्योंकि मुझे बाद में समझ आया कि है ना ये लाइट color की ऊन दिखाई दे रही है और ये लाइट color का बैकग्राउंड है। मैं आपको इसे डार्क पे भी है ना आगे दिखाऊंगी। तो देखिए हमने ये white वाली ऊन यहाँ पे जॉइंट कर ली। अब हमें इसमें क्या करना है, देखिए एक दो तीन चार, हमने चार चैन ले ली इसमें, और ये हमने एक और चैन ली थी, हमने टोटल इसमें ना पांच चैन ली थी। एक ये देखिए पांच चैन हो गई। अब हम यहाँ पे ना जो अगली चैन है उसमें डाल के हमने इसे सिंपल क्रोशिया से जॉइंट कर लिया। फिर से हम यहाँ पांच चैन लेंगे और फिर से ये दोनों छोड़ के जो आगे वाली चैन है इसमें डाल के हम इसे जॉइंट कर देंगे। तो ऐसे ही पांच पांच चैन लेके हम पूरे में कर लेंगे। और करने के बाद हमें क्या करना है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए ये मेरा पूरा हो गया।
अब जहाँ से हमने चैन लेके शुरू किया था वहाँ पे डाल के इसे जॉइंट कर लेंगे। एक और दो, हमने दो चैन ले ली और ये तीन, तीन चैन लेने के बाद अब हम फिर से वो ही फंदे बनाएंगे जिसमें हम दो क्रोशे के निकाल देंगे और एक क्रोशे के ऊपर रहने देंगे और फिर सबको एक साथ निकाल देंगे। फिर दो चैन ली, फिर इसी में डाला और फिर इसी तरह से हमने ये बना लिया। क्योंकि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ तो इसलिए मैं ना थोड़ा जल्दी जल्दी दिखा रही हूँ आपको। देखिए ये दोनों बन गए। अब हम अगली चैन पे जाएंगे। एक चैन लेने के बाद हम इसकी अगले वाली चैन पे जाएंगे। देखिए आगे वाली जो चैन है ना उसमें डाल के भी हम दो बार इसी तरह से, देखिए ये वाली चैन ही दिख रही थी ना जो हमने पांच ली थी, उसी में ही डाल के हम बना रहे हैं, जो फर्स्ट वाली चैन ही थी उसी में। फिर देखिए ये सारे एक साथ निकाल लिए। फिर हम अगली चैन पे जाएंगे। देखिए एक चैन में हमने तीन बार बनाए हैं। तो ऐसे ही आप बनाना। अगर आपका ये है ना कटोरे जैसा होने लगे, थोड़ा ऐसा लगने लगे कि नहीं ये तो है ना शेप ख़राब हो रही है, प्लेन नहीं आ रहा है, तो आप तीन की जगह चार भी इसमें बना सकते हैं। तो देखिए ये मैंने इसी तरह से पूरा कंप्लीट कर लिया। एक एक चैन में मैंने तीन तीन बार वो बनाए हैं, तीन तीन फंदे जो हैं। अब हम लास्ट में इसे यहीं पे जॉइंट कर देंगे और जॉइंट करने के बाद हम देखिए तीन चैन ली और देखिए ये जो दो चैन है इसमें डाल के हम फिर से वो ही फंदे लेने वाले हैं। देखिए दो फंदे निकाल के एक क्रोशे के ऊपर, फिर सारे एक साथ ये ले लिए। अब हम यहाँ पे दो चैन लेंगे, एक हो गई ये दो, और फिर आगे वाले में डाल के हम फिर से वही फंदा बनाएंगे। सेम उसी तरह से बनाते हुए हर एक चैन में डालते हुए हम पूरे में इसे बना लेंगे। जैसे हमने ये बनाया था ना, सेम ऐसे ही बनाना है हमें। हर एक चैन में एक एक बार ही डालना है। तो ये पूरा बनाने के बाद देखिए मैंने यहाँ पे ये जॉइंट कर दिया और जॉइंट करने के बाद हमने ये तीन चैन ली और अब हम क्या करेंगे, इसमें ना हर एक चैन में अब दो दो बार बनाएंगे यही फंदे। देखिए दो दो फंदे करके जो हम निकाल देते हैं ना, फिर दो चैन ली, इसमें डाला, दो फंदे निकाल लिए एक क्रोशे के ऊपर, फिर चैन, फिर एक दो फंदे निकाले, फिर एक क्रोशे के ऊपर, तीन बार हमने ऐसे किया और सबको एक साथ निकाल दिया। फिर फिर दो चैन ली और अगले वाली चैन में फिर हम ऐसे ही करेंगे सेम तरीके से। देखिए दो फंदे निकाल देते हैं, एक क्रोशे के ऊपर रहने देते हैं, फिर सबको एक साथ निकाल देते हैं। तो ऐसे ही हर एक चैन में दो दो बार हम बनाएंगे और ये पूरा कंप्लीट करेंगे लाइन।
और इसके ऊपर फिर हम हर एक चैन में एक एक बार बनाएंगे। जो इसके ऊपर वाली लाइन बनाएंगे ना, और उसके ऊपर वाली में फिर से दो दो बार। तो ऐसे ही हम है ना पूरा ये कंप्लीट करेंगे। जैसे देखिए एक लाइन में दो बार, एक फिर एक लाइन में एक बार। देखिए ये मैंने दो बार बनाए थे ग्रीन, तो इसके ऊपर चैन ली, उसके बाद हमने ना दो बार बनाए। तो ऐसे ही बना के हमने जैसे ये ग्रीन बनाया था, इसके ऊपर भी हमने एक और टी में इसी तरह से ग्रीन बना लिया है, सेम एक एक में दो दो बार डाल के। और फिर जैसे हमने ये ग्रीन के ऊपर बनाया था ना white वाला चैन लेके, वैसे ही हमने इसका ये भी white वाला बनाया है। आपको समझ आ ही जाएगा, जैसे हमने नीचे वाली लाइन बनाई थी सेम उसी तरह से। और इसके ऊपर जो हमें लाइन बनानी है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इसकी लाइन बनाने के लिए हम पहले छः चैन ले लेंगे और छः चैन लेके हम चार बार फंदों को देखिए क्रोशे के ऊपर इस तरह से लेंगे और फिर दो दो करके ये हम ये देखिए तीन बार, ये चार बार, चार बार हमने फंदों को है ना दो दो करके निकाल दिया। आपको थोड़ा पास से दिखा रही हूँ। और एक फंदा हमने क्रोशे के ऊपर रहने दिया। फिर चार बार फंदे लिए, फिर उसी में डाला और फिर एक दो तीन और चार, चार बार फंदों को दो दो करके हमने निकाला। फिर एक फंदा क्रोशे के ऊपर, फिर चार फंदे लिए, फिर दो दो करके हमने निकाले इसी तरह से। और ये देखिए हमारे तीन बन गए और ये चौथा ये वाला, इन सबको हमने एक साथ निकाल दिया। तो जो हम ये बना रहे हैं वो हम थोड़ा लंबा बना रहे हैं, जिससे इसका ना डिज़ाइन थोड़ा अलग दिखाई दे। उसके बाद हमने फिर से चार बार फंदे को लिया और इसके आगे वाले में देखिए जो चैन है इसमें डाल के हमने देखिए दो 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 करके ये चार बार फंदों को निकाला इस तरह से, फिर चार बार लिया, फिर दो दो करके हमने ना चार बार ये फंदों को निकाला, एक फंदा क्रोशे के ऊपर रहने दिया और फिर से हमने तीसरी बार भी दो दो करके चार बार फंदों को निकाला और फिर सबको एक साथ निकाल दिया। तो है ना ये आसान। फिर हम इसमें दो चैन लेंगे और जहाँ से हमने ये छः चैन लेके शुरुआत की थी अब हम उसमें डाल के इसे जॉइंट कर लेंगे। देखिए इस तरह से। तो है ना ये आसान डिज़ाइन, ये भी आप आराम से बना लोगे ना। अगर फिर भी ना आए तो मैं आपको बार बार बोल रही हूँ कि कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछिए, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो इसी तरह से हमने अब बना लिया। अब इसके ऊपर हम ग्रीन color की ऊन से बना लेंगे सेम तरीके से, एक एक फंदे में दो दो बार डाल के।
देखिए ये हमारी जो ग्रीन वाली ऊन है ना, इसमें हम सेम तरीके से इसके ऊपर बनाएंगे जैसे हमने ये बनाया है। उसके लिए पहले हम इसमें अच्छे से जॉइन करेंगे और फिर तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेके वो ही एक फंदा लेंगे और दो फंदे निकाल देंगे और एक क्रोशे के ऊपर फिर से डालेंगे, फिर दो फंदे निकाल देंगे और एक क्रोशे के ऊपर, फिर सबको तीन बार ऐसा करने के बाद सबको एक साथ निकालेंगे इस तरह से। फिर यहाँ पे हम दो चैन लेंगे और इसी में डाल के फिर तीन बार हम सेम तरीके से करेंगे। ऐसे ही आप है ना ये बनाते जाएंगे। मैं ना बहुत मेहनत से बहुत ही अलग तरीके से डिज़ाइन लेके आती हूँ। अगर आपको ये पसंद आ जाए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ, अगर आपको ये पसंद आए तो लाइक करने में कुछ नहीं जाता है, आप लाइक करना भूल जाते हैं तो लाइक ज़रूर कर देना। तो जैसे हमने ये ग्रीन बनाया है और फिर हमने ये डिज़ाइन बनाया है चैन बनाने के बाद, ऐसे ही हम अब लास्ट में भी बना लेंगे। तो अगर आप चाहें तो अब मैं ना आपको इसमें ना डिज़ाइन बनाना बताती हूँ। जिस तरह से है ना, जैसे आप इसे ऐसे भी छोड़ सकते हैं, ये नॉर्मल लगता है, अच्छा लगेगा, लेकिन इसका और जो रंग मतलब निखर के आएगा और अच्छा लगेगा, उसके लिए हम देखिए ये बीच में डाल के, जहाँ पे ये ग्रीन वाला है और हमने सिंपल क्रोशिया से white ऊन जॉइंट की थी, वहीं पे हम white वाली ऊन जॉइंट कर रहे हैं। और फिर से यहाँ पे ना पांच चैन ले रहे हैं और पांच चैन लेके जो अगले वाला सिंपल क्रोशिया है उसमें डाल के हम इसे जॉइंट करेंगे। यहाँ पे इस तरह से ये जॉइंट कर लिया। फिर हम यहाँ पे पांच चैन लेंगे और पांच चैन लेके हम फिर आगे की साइड डाल के यहाँ पे इसे जॉइंट करेंगे इस तरह से। तो ऐसे ही हम है ना पाँच पाँच चैन लेके इसे पूरे में बना लेंगे। तो ये पूरे में बना के है ना फिर कैसा लगता है फिर मैं आपको दिखा देती हूँ, जब हम ये पूरा कंप्लीट कर लेंगे तब। ठीक है, फिर ये देखिए हमारा कंप्लीट हो गया है और कंप्लीट होके लास्ट हमने ये पांच चैन ले ली और जहाँ से हमने ये शुरू किया था वहीं पे डाल के इसे जॉइंट कर देंगे इसी तरह से, और यहीं पे ये ऊन हम कट कर देंगे। अब हम इसमें ना दूसरे color की ऊन, जो हमारी है ना ये है ना मजेंटा वाली ऊन, वो ऊन डाल के हम इसमें जॉइंट करेंगे। तो देखिए ये जो हमारी चैन है ना, इसमें डाल के देखिए हमने पहले एक दो चैन ले ली, इसमें डाला, एक फंदा लिया, क्रोशे के ऊपर रहने दिया थोड़ा सा खींच के, फिर से डाला, फिर क्रोशे के ऊपर रहने दिया, फिर से डाला और फिर से क्रोशे के ऊपर रहने दिया। तो ये तीन बार हो गया। अब हम सबको एक साथ निकाल देंगे, ये एक पफ बन जाएगा। फिर हम इसी में डालेंगे इस तरह से सेम तरीके से, और एक बार हो गया, ये दो बार और ये तीन बार। अब हम हर सॉरी ये हमारा चौथा हो गया था, निकाल दिया मैंने, देखिए निकल गया। अब हम तीनों को सबको एक साथ निकाल देंगे, तो ये हमारा दूसरा पफ बन गया। फिर हम इसी में इसी तरह से ना पफ बना लेंगे। इन दोनों पफ के बीच में हमने ना एक चैन ली। आप चाहें तो चैन ले सकते हैं, नहीं भी ले सकते हैं। चैन लेने से क्या होता है कि थोड़ा डिज़ाइन खुला खुला दिखता है। तो हमने फिर से इसमें ना चैन लेके फिर एक और पफ बना लिया। तो जो टोटल हमने इसमें पफ बनाई है वो चार हैं। अभी मैं आपको दिखा देती हूँ, ये चार हो गए थे, एक निकाल दिया और ये एक साथ हमारे चार पफ बन गए, चार। अब हम यहाँ पे एक और हम पफ बना रहे हैं। अगर आपको है ना डिज़ाइन छोटा लगे तो, अगर आपको डिज़ाइन छोटा नहीं लगता है और चार पफ में भी ठीक आ रहा है तो आप चार चार पफ बना सकते हैं। मुझे इसमें ना डिज़ाइन में थोड़ा ऐसा लग रहा था कि खाली खाली सा, तो मैंने पांचवा पफ भी बना लिया। अब हम इसमें ना यहाँ पे एक और ये दो, दो चैन ली और जो ये सिंपल क्रोशिया के इधर चैन है उसमें डाल के हम सिंपल क्रोशिया से इसे जॉइंट कर दिया। और हम यहाँ पे फिर से दो चैन लेंगे। मैंने जो ये फर्स्ट लाइन बनाई थी इसमें मैंने है ना चार चार पाँच पाँच पफ बनाए थे। फिर जो सेकंड लाइन बनाई थी उसमें मैंने चार चार पफ बनाए। तो देखिए मैंने ये ना दो चैन ले ली और दो चैन लेके इसी तरह से जैसे ये पफ बनाए हैं सेम इसी तरह से हम पफ बनाते जाएंगे। तो आप देख सकते हैं इन पफ के है ना शेप कितनी अच्छी सी आई है। तो ये इस तरह से तीन बार हम लेंगे और फिर सबको एक साथ निकाल देंगे इस तरह। फिर हम यहाँ पे ऐसे ही बनाते जाएंगे, चाहे तो चैन लें चाहे तो ना लें। लेकिन अगर आपका कटोरे जैसा हो रहा है तो प्लीज़ चैन ज़रूर लें, क्योंकि है ना कभी-कभी किसी का है ना हाथ अलग तरीके से चलता है। इसमें जो हम हाथ चलाएंगे वो थोड़ा है ना धी मतलब हल्का हाथ चलाएंगे। तो इसी तरह से हम पाँच पाँच पफ बना के ये ना पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो ये पूरी लाइन कंप्लीट करके कैसी लगती है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए ये मैंने ना तीनों लाइनें सेम तरीके से बना ली, जैसे मैंने ये बनाई थी ना सेम ऐसे ही। पहले वही white वाली ऊन से किया, फिर हमने ये मर्जेंटा वाली ऊन से इसके ऊपर ये डिज़ाइन बना लिया। तो अब ये हमारा है ना यहाँ तक लास्ट तक हो गया था। तो लास्ट तक होने के बाद जहाँ से हमने शुरू किया था वहीं पे डाल के दो चैन लेके वहीं पे डाल के हम इसे लास्ट कर देंगे और ये ऊन को यहीं पे हम कट कर देंगे। मेरी ये ऊन थोड़ी छोटी पड़ गई है।
मैं इसी तरह से इसमें डालूँगी और इसे यहीं पे कट कर दूँगी। आप ये ध्यान रखना कि नॉट अच्छे से लगाना, क्योंकि खुल गया तो पूरा डिज़ाइन ख़राब हो जाएगा। तो ये हो गया। उसके बाद में अब मैं इसके ऊपर की किनार बनानी आपको बताती हूँ। जो किनार है वो मैं ना क्रीम color की ऊन से बना रही हूँ। इस वाली ऊन को हमें ना पीछे की साइड में करके काट देंगे। अब जहाँ पे हमने ये मर्जेंटा डाल के ज्वाइन किया था ना, वहीं पे हम ये क्रीम वाली ऊन को जॉइंट कर रहे हैं। और जॉइंट करने के बाद हम क्या करेंगे, ये देखिए एक चैन ली और ये दो चैन के बाद जो थर्ड वाली चैन थी ना उसमें डाल के हमने इसे यहाँ पे सिंपली जॉइंट कर लिया। देखिए एक चैन ली, फिर डाला, आगे वाली जो ये चैन है ना इसमें डाला, पास से देख लीजिए आप थोड़ा सा, ये देखिए डाला और फिर ये ऐसे ही निकाल दिया। फिर एक चैन ली, फिर जो पफ के ऊपर वाला फंदा है उसमें डाला और फिर निकाल दिया। फिर एक चैन ली, फिर आगे वाली जो चैन है उसमें डाला और उसे ऐसे ही निकाल दिया। तो ये है ना देखिए जिग जैग में बन के आएगा हमारा जो डिज़ाइन है ना, वो जिग जैग में बन के आएगा और बिल्कुल अलग। फिर हमने एक चैन ली, फिर उसमें डाला और ये निकाल दिया। फिर एक चैन ली, अब पफ के ऊपर हमने डाला, यहाँ पे एक बार हमें पफ के ऊपर डालना है, एक बार हमें चैन में डालना है। तो ऐसे ही हम ये ना पूरा पफ कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारा एक पफ कंप्लीट हो गया। अब हम यहाँ पे चैन लेंगे। देखिए इस चैन में डालने के लिए तो हमने यहाँ पे ये एक चैन ली और ये जो हमने यहाँ पे जॉइंट किया था इसमें डाल के हम इसे सिंपली जॉइंट कर देंगे। फिर एक चैन लेंगे और ये ऊपर की साइड में डाल के यहाँ पे जॉइंट कर देंगे हम इस तरह से। फिर हम इसमें एक चैन लेंगे और जैसे ये पफ के ऊपर जिग जैग में बनाया है, देखिए एक चैन के ऊपर डाल के बनाना है, फिर एक पफ के ऊपर डाल के तब एक सिंपल क्रोशिया निकालना है। देखिए एक चैन ली, सिंपल ही निकाल दिया, एक चैन ली, फिर सिंपल ही निकाल दिया। तो ये शेप बहुत अच्छी सी बन के आएगी। तो ये भी मैंने पूरा ऐसे ही कर लिया। फिर हम इसमें एक चैन लेंगे और इस वाले में डाल के सिंपल ही निकाल देंगे। फिर एक चैन लेंगे, फिर ऊपर वाले में डाल के इस तरह से ही निकाल लेंगे। देखिए फिर एक चैन ली, आगे वाली चैन में डाला, निकाल लिया, फिर एक चैन ली, पफ के ऊपर डाला, फिर निकाल लिया। तो ऐसे ही हमें ना जितने हमने ये पफ बना रखे हैं हम सब में इसी तरह से ये पूरा डिज़ाइन बना लेंगे। जितने भी हमारे हैं ना, देखिए ये जैसे मैंने इसमें तीन लाइन बनाई है, अगर आपको ये बड़ा बनाना है तो आप तीन की जगह चार पाँच जितने भी आपको बड़ा बनाना है गोलाई उतना बना सकते हैं।
तो ये thalposh है ना आपको कैसा लगा ये भी मुझे बता देना। तो मैं आपको ये दिखा रही हूँ। देखिए मैंने एक जो दो घेरे हैं उन पे बना लिया है। मेरी क्रीम वाली ऊन ख़त्म हो गई तो मेरा लास्ट वाला बच गया। जैसे ही आती है वैसे ही मैं ना उसमें भी बना के आपको दिखा दूँगी। तो देखिए ये है ना बिल्कुल अलग लगता है, एकदम ऐसे उठा उठा। इस वाले का है ना मैं बाद में बता दूँगी आपको दिखा के, क्योंकि है ना इसका है ना ऊन ख़त्म हो गई और इस पर नहीं लग पाया। तो जैसे ही लगेगा फिर मैं दोबारा से आपको फ़ोटो भेज दूँगी। तो चलिए देखिए ये हमारा किस तरह से ऐसे उठा उठा और कितना सुंदर सा डिज़ाइन दिखाई देता है। आप इसे किसी तरह से भी रख सकते हैं। अगर आप इस तरह से मोड़ के रखेंगे, पास पास बनाएंगे तो ये एकदम के फूल वाला आकार वाला बनेगा। और आप ये ऐसे ऐसे रखेंगे तो ये ऐसा दिखाई देगा। ये थोड़ा जिग जैग में करना है तो आप क्या करेंगे, दो ये पीछे की साइड रखेंगे और दो आगे की साइड। देखिए ये इस तरह से, तो ये हमारा जिग जैग में बन जाएगा। एक ही डिज़ाइन को हम दो तरीके से रख के देख सकते हैं। इस तरह से करेंगे तो ये हो जाएगा। तो अगर आपको है ना मेरी वीडियोस पसंद आती हूँ और मेरा बताने का तरीका पसंद आता हो तो लाइक करने में कुछ नहीं जाता है, आप लाइक कर ज़रूर कर देना। जो सब्सक्राइब का रेड color का बटन आ रहा है आप उसे है ना प्रेस कर देना, वो ग्रे हो जाएगा और उसके पास में जो बेल आइकन बन के आएगा आप उसे ऑल पे सेट करेंगे तो मेरी सारी वीडियोस आपको है ना सबसे पहले दिखाई देंगी। तो चलिए आपको ये कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं एक नई अच्छी सी चीज़ के साथ। Bye everyone and thanks for watching. आपका इतना सारा प्यार मिलने के लिए बाय एवरीवन।